कथा भाग दो। दोस्तों, ये कथा बहुत ही रोचक और बहुत ही ज्ञानवर्धक है। कथा को आगे बढ़ाते हैं। अब तुम मेरे काम के लायक हो, कहकर उसने अट्टहास करते हुए कहा, इस टापू पर जहां तक मेरी नजर जाए हरियाली होनी चाहिए। सोलंकी सोच में पड़ गया, इस पथरीली जमीन पर पेड़ कैसे उगाया जाएगा? तभी उस भयानक चेहरे वाले आदमी ने ढेर सारे पत्थर के औजार लाकर उसके सामने रखते हुए कहा, तुम्हारे शरीर को स्फूर्ति मिली है, उसे काम में लाओ। पर मैं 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 मुंह बंद रखकर काम करो, जरा भी कोताही की तो इसी पतीले में उबाल दूंगा। कुछ बूंद ने तुम्हें कितना तड़पाया, उबलते समय कैसा लगेगा? और वह जोर जोर से हंसने लगा। सोलंकी ने पतीले की तरफ देखा, जिससे तेज भाप ऊपर की तरफ उठ रहा था। उसने देखा भाप में एक चेहरा था जो उसे नदी की तरफ जाने के लिए कह रहा था। उसे सिर्फ सोलंकी देख सुन सकता था, क्योंकि उसने देखा भयानक चेहरे वाला आदमी आग जलाने में लगा था। सोलंकी की मरता क्या ना करता वाली हालत थी। वह उठकर काम में लग गया। भयानक चेहरे वाला पतीले के पास रखे पत्थर पर बैठकर पतीले को एक टेढ़ी सी लकड़ी से घोटने लगा। दिन इसी तरह बीतने लगे। सोलंकी काम करते करते रोज देखता कि वह अक्सर नदी में अंदर चला जाता है। वह जब नदी में गोता लगाता तो सोलंकी थोड़ा सुस्ता लेता। उसके आते ही मुस्तैदी से काम में जुट जाता। भयानक चेहरे वाला आदमी नदी से निकलकर आते ही सूखी घास डालकर आग को फूंक मारकर जलाता और पतीले में जाने क्या डालकर चलाने बैठ जाता। शाम को सोलंकी काम खत्म करके नदी के पानी में हाथ पैर धोता और पानी पीता था और उसके झोपड़ी के पास आते ही वह भयानक चेहरे वाला आदमी पतीले से गर्म तरल पदार्थ निकालकर उस पर छिड़क देता और पतीले को उठाकर बाकी बचा तरल पदार्थ पी जाता। सोलंकी तरल पदार्थ छिड़के जाने पर दर्द और जलन से तड़पते तड़पते सो जाता और फिर सुबह नींद खुलती तो वह वैसे ही पतीले में घोटता नजर आता। पर सोलंकी स्वयं को तरोताजा और ऊर्जावान महसूस करता और काम में लग जाता। पतीले में क्या होता था सोलंकी ना जान पाया।
आज शाम सोलंकी काम खत्म करके जल्दी नदी किनारे जाना चाह रहा था, क्योंकि भाप की बात ने उसके मन में हलचल मचा रखी थी। नदी में वह पानी पी रहा था। एक आवाज सुनाई दी, और कब तक भुगतोगे? आवाज कहां से आ रही थी वह समझ नहीं पाया। इधर उधर देखने लगा। जब आवाज दोबारा आई तो उसने नीचे देखा। उसके पैर के पास एक ऑक्टोपस था जिसके शरीर पर गहरे लाल और काले रंग की धारियां थी। उसने कहा, मेरा नाम मोलुस्का है, मैं ही तुमसे बात कर रहा हूं। और उसने फिर अपनी बात दोहराई। तब सोलंकी ने जवाब दिया, जब तक इस टापू को हरियाली से ना भर दूं। उसके बाद ऑक्टोपस बोला, उसके बाद वह मुझे जाने देगा। ऑक्टोपस बहुत जोर से हंसा। तभी भयानक चेहरे वाले को आते देखकर वह पानी के अंदर चला गया। अब यह रोज का काम बन गया। सोलंकी और धारी वाले ऑक्टोपस में खूब बातें होती। ऑक्टोपस सोलंकी को भयानक चेहरे वाले आदमी के बारे में ढेरों बातें बताता। जैसे इसे बरसों से देख रहा हूं, जो भी भटक कर इस तरफ आ जाता है उससे इतनी मेहनत कराता है कि वह मर जाता है। हम सब खतरे में हैं। एक रोज उसने सोलंकी से पूछा, वह पतीले में क्या बनाता है, देखकर बताना। और शाम भयानक चेहरे वाला जब पतीले में लकड़ी चला रहा था तो सोलंकी यह पूछने के बहाने के सारे वृक्ष लग जाने के बाद आप मुझे छोड़ देंगे, उसके करीब गया और देखा पतीले में ढेर सारी वनस्पतियां थी जो अपने गुणों का बखान स्वयं कर रही थी। भयानक चेहरे वाले ने उसे पतीले में झांकते देखा तो डांट कर भगा दिया। दूसरे दिन सोलंकी ने ऑक्टोपस को सारी बात बताई। उसने ही बताया कि नदी के अंदर की जड़ी बूटियां हैं जिसे वह गोता लगाकर निकालता है। नदी के अंदर ही ढेर सारे बीज भी रखे हुए हैं, इसलिए नदी में रखा है ताकि अंकुरित रहें। उन्हीं बीजों को तुरंत रोपेंगे। तुम कहो तो मैं उन बीजों को नष्ट कर दूं, तुम काम से बच जाओगे। ऑक्टोपस हंसते हुए बोला। सोलंकी डर कर कहने लगा, नहीं नहीं, ऐसा ना करना। हाँ, यह भी सही है, बीज पेड़ बन जाएंगे और तब तुम आजाद हो जाओगे। वह फिर हंसा।
ठीक है, मैं बीजों से कह देता हूं कि वह जल्दी जल्दी बढ़ें और वृक्ष बन जाएं। फिर वह आगे कुछ कहने ही वाला था कि भयानक चेहरे वाले को आता देखकर ऑक्टोपस पानी के अंदर चला गया। खुदाई का काम पूरा हो चुका था और सोलंकी बीजों को बो दिया था, जिससे पौधे निकल आए थे। उन पौधों को देखकर भयानक चेहरे वाला बहुत खुश हुआ था। उस शाम सोलंकी नदी किनारे गया तो ऑक्टोपस बोला, अब मैं तुमसे मिलने नहीं आ सकूंगा। भयानक चेहरे वाले को शक हो गया है और मेरा पूरा परिवार खतरे में है। मेरी बात ध्यान से सुनो। और उसने सोलंकी को कुछ बताया। फिर जब मेरी बहुत ज्यादा जरूरत हो तो यहाँ पर आकर पुकारना, मोलुस्का, मैं हाजिर हो जाऊंगा। इतना कहकर वह पानी में गायब हो गया। सोलंकी जी जान से पेड़ों की सेवा में जुट गया, क्योंकि उसके हिसाब से उसकी रिहाई का यही आसान तरीका था। उसने कुछ चालाकी की, तब भयानक चेहरे वाला आदमी ने कुछ और बुरा किया तो यही सोचकर वह घबरा जाता। पेड़ भी तेजी से बड़े होने लगे। जब पूरा टापू हरे भरे वृक्ष से भर गया तो भयानक चेहरे वाले से उसने विनती की, मैंने अपना काम कर दिया है, अब मुझे जाने दो। भयानक चेहरे वाले ने जोर से हंसते हुए पतीले की तरफ इशारा किया। सोलंकी उसकी नीयत भांप गया। ऑक्टोपस की बात याद आई। उसकी बताई तरकीब पर अमल करने का इरादा कर लिया। पेड़ से मोटी डाल तोड़कर लाया और उसे छुपा दिया। शाम के समय जब पतीले में द्रव्य जैसे ही तैयार हुआ, सोलंकी ने डाल से मारकर पतीला उलट दिया। सारा तरल पदार्थ जमीन पर गिरा। भयानक चेहरे वाला आदमी पागलों की तरह उसे उठाने की कोशिश करने लगा, पर वह तुरंत जमीन में सूख गया। वह सोलंकी के पीछे दौड़ा। तब तक सोलंकी एक पेड़ पर चढ़ चुका था। वह पेड़ पर ना चढ़ सका। तब तक रात हो गई। वह रात में नदी में भी नहीं जा सकता था। हरियाली में वह जोर जोर से सांस लेने लगा ताकि ऊर्जा मिले। उसकी शक्ति कम होती जा रही थी क्योंकि तरल पदार्थ नहीं मिल रहा था। वह कुछ ढूंढते हुए झोपड़ी के अंदर गया। सोलंकी तो इसी ताक में था। उसने झोपड़ी का दरवाजा बाहर से बंद कर दिया। अंदर से सारी रात वह चीखता रहा, मुझे हरियाली चाहिए, मेरा दम घुट रहा है। पर सोलंकी अनसुनी करके बैठा रहा। सुबह होते होते उसकी आवाज बहुत धीमी हो गई। सोलंकी उठकर नदी के पास गया। आवाज दी, मोलुस्का।
ऑक्टोपस तुरंत आ गया। सोलंकी ने उसे सारी बात बता दी। ऑक्टोपस ने कहा, तुम जैसे मूर्ख ने देर से मेरी बात मानी, अच्छा किया दरवाजा नहीं खोला। जरा सी हरियाली देखते ही उसमें जान आने लगेगी। उसके मरने से हम जलीय जीव तो सुरक्षित हैं ही, हमारी बहुमूल्य वनस्पतियां भी बचेंगी। फिर अपना एक पाद यानी पैर ऊपर करके बोला, इसमें जो रिंग है उसे लेकर अपने दाहिने हाथ की छोटी उंगली में पहन लो और जल्द से जल्द दूर निकल जाओ। सोलंकी मोलुस्का का धन्यवाद करके आगे बढ़ गया। महल में अल्टीना के चले जाने से राजा बहुत दुखी थे। उन्हें महल सोना सोना लगता और बार बार पछतावा होता कि बेकार में अल्टीना को पिंजरे में बंद करने का हुक्म दिया। शायद इसी से अल्टीना रूठ कर चली गई। उसे ढूंढने के लिए उन्होंने हर तरफ आदमी दौड़ाए थे। कई दूत अल्टीना का सुराग लगाने के लिए रवाना किए जा चुके थे, मगर हर तरफ से निराश करने वाली खबरें आ रही थी। सोलंकी के गांव सिपाहियों को भेजा गया था ताकि कम से कम जीनी मिल जाए, पर उनका भी कुछ पता न चल सका। तब हताश होकर राजा ने पूरे राज्य में मुनादी करवा दी कि अल्टीना जैसी सुंदर और समझदार कुतिया अगर कोई लाकर देता है तो उसे राजमहल में ऊंचा ओहदा मिलने के साथ साथ ढेरों इनाम भी मिलेंगे। बस फिर क्या था, महल के प्रांगण में कुतिया लेकर आने वालों की भीड़ लग गई। सब अपने कुतिया का अच्छे से अच्छा नाम बताते हुए गुणों का बखान करने में लगे थे तथा अपनी अपनी कुतिया से तरह तरह के करतब करवा कर भी दिखला रहे थे जो उनकी कुतिया दिखा सकती थी। महल के सारे कर्मचारी, सिपाही सब उस कुतिया और उस भीड़ को संभालने में बढ़िया से बढ़िया कुतिया को परखने और राजा के सामने पेश करने में लगे थे, जिससे महल के अंदर बाहर की व्यवस्था चरमरा गई। हर आदमी चाहता था कि उसकी कुतिया का चयन हो जाए, इसलिए सब बढ़ चढ़कर गुणगान किए जा रहे थे, जिसमें चीख पुकार सा माहौल हो गया। परिणाम स्वरूप अफरा तफरी मच गई। यह सारा कार्यक्रम कई दिनों तक चलता रहा। पड़ोसी राज्य को इस बात की खबर मिली तो उसने मौका गनीमत जानकर चढ़ाई कर दी। आनन फानन में सेना सुसज्जित की गई। महारानी जो कि शिशु को जन्म देने वाली थी, फिर भी वो राजा के साथ रण क्षेत्र की ओर कूच कर गई।
सोलंकी मुलुस्का का धन्यवाद करके आगे बढ़ा। वह तेज तेज चलता हुआ उस जगह से दूर निकल जाना चाहता था। वृक्षों को आभास हो गया कि उनका सखा जो इतने दिनों से उनकी सेवा कर रहा था जा रहा है। वे सब हाहाकार कर उठे और अपनी डालियों पत्तियों को हिला हिलाकर उसे विदाई और शुभकामनाएं देने लगे। यह देखकर सोलंकी की आंखों में आंसू आ गए। जब वह उस पेड़ के पास से गुजरा जिसे सबसे पहले लगाया गया था, तो एक विचित्र आकार का फल जो देखने में साबुन की टिकिया जैसा था उसके पास गिरा और पेड़ बोला, इसे रख लो। उसने फल उठाकर अपनी जेब में रख लिया और आगे बढ़ गया। अभी कुछ दूर ही गया था तभी उसे किसी जीव के आने का अंदेशा हुआ। सूखी घास पर उस जीव के दौड़ने से अजीब सी ध्वनि उत्पन्न हो रही थी। सोलंकी डर गया कि फिर कहीं किसी मुसीबत में ना पड़ जाए। वह एक बड़े पत्थर के पीछे छुप गया। आवाज पास आती जा रही थी। उसने झांक कर देखा, आने वाली अल्टीना थी। वह खुशी से झूम उठा और दौड़कर उसके पास पहुंचा। अल्टीना भी दो पैरों पर खड़ी हो गई और दोनों ऐसे गले मिले जैसे बरसों से बिछड़े दोस्त हैं। कुछ देर दोनों ऐसे ही खड़े रहे, फिर खुद को संयत करते हुए दोनों पहाड़ के पीछे एक बड़े से पत्थर पर बैठ गए। तब अल्टीना बोली, अपने बारे में बताओ, कैसी बीती और कहाँ जा रहे थे? तुम्हें बताओ, तुम चील से कैसे बची? सोलंकी ने भी सवाल कर दिया। अल्टीना ने बताना शुरू किया कि मुझे लेकर चील काफी देर तक उड़ती हुई बहुत दूर ले गई। अंत में एक पर्वत की चोटी पर बने अपने घोंसले में मुझे लेकर उतरी और अपने चार बच्चों के सामने मुझे डाल दिया। उनके लंबे लंबे नुकीले चोंच को देखकर मैंने डर से आंखें बंद कर ली। अब कई चोंच एक साथ मुझ पर पड़े और मेरा खात्मा कर देंगे। पर यह क्या, बच्चे मुझसे खेलने लगे। बच्चे मुझे कुछ भी तकलीफ ना पहुंचाते, अपने घोंसले में इधर उधर मेरे साथ दौड़ते और खेलते। चील दिन भर भोजन की तलाश में बाहर रहती और शाम में आती। बच्चे साथ जाने की जिद करते, इसलिए चील मुझे ले गई थी। अब बच्चों को मेरे साथ मजा आ रहा था, उनके साथ मुझे भी अच्छा लग रहा था। फिर यह रोज का क्रम बन गया। बच्चे मुझे पाकर बहुत खुश थे, जिससे चील भी खुश थी और मुझे खाना भी लाकर देती। कुछ समय बाद मैं ऊबने लगी। आखिर जीनी को भी ढूंढने जाना है, मगर मेरे वहां से भागने की संभावना नहीं थी।
कई रोज सोचने के बाद एक रात जब माँ चील बच्चों को पंखों में छुपाकर आराम कर रही थी, मैं चुपके से घोंसले से बाहर आई। इतनी ऊंचाई से नीचे उतरना नामुमकिन था, मैं पकड़ी ही जाती। मैंने नाउम्मीदी से एक चट्टान पर सिर टिका दिया और मेरे गले में पड़ा बड़ी मछली का दिया हुआ हुक उस चट्टान में चिपक गया और मैं अदृश्य रस्सी के सहारे जैसे नीचे की ओर फिसलती गई और धरती पर उतर गई। तब से भाग रही हूं और तुम मिल गए। चलो अब अपनी मंजिल की तलाश में निकलते हैं, सोलंकी बोला। हाँ हाँ, आगे बढ़ते हुए अपनी आप बीती बताओ, अल्टीना ने कहा। और दोनों जैसे ही आगे बढ़े, एक बड़ा सा हंस जिसके गर्दन के ऊपर का हिस्सा दो था, यानी एक हंस के दो गर्दन, दोनों पर सिर, आंखें, चोंच सब था, बस शरीर एक था। वो हंस उनका रास्ता रोक कर खड़ा हो गया। फिर एक मुसीबत, सोलंकी ने सोचा, मैं मुसीबत नहीं मददगार हूं, अगर तुम मेरी मदद कर दो तो। क्या? हंस की आवाज सुनकर सोलंकी हैरत से मुंह बनाकर बोला। उसे इस तरह हैरत में देखकर हंस अपने दोनों मुख को खोलकर हंसने लगा, अर्थात चोंच को खोलकर हंसने लगा। एक शरीर में दो हंस कैसे? ना चाहते हुए भी सोलंकी पूछ बैठा। यह एक लंबी कहानी है, हंस के एक मुंह ने दुखी होते हुए कहा। अगर तुम सुनना चाहो तो। दूसरे मुख ने कहा। वे बारी बारी से दोनों मुख से बोल रहे थे। कहानी हम फिर कभी सुन लेंगे, अभी बता दो हम तुम्हारी मदद कैसे करें, अल्टीना बोली। उसने सोलंकी की तरफ गर्दन से इशारा करते हुए कहा, अगर हमारे दोनों गर्दन के बीच से हमारे शरीर पर अपनी उंगलियों से छूते हुए लकीर सा खींच दे तो हम दोनों बहनें अलग हो जाएंगी। लेकिन लकीर एकदम बीच से खींचना, उसने चेताया। सोलंकी ने बैठकर बहुत संभालते हुए अपनी तर्जनी से लकीर खींचा, पर बीच में ना खींचकर दोनों अलग तो हो गई, पर एक बड़ी और एक छोटी हो गई। हमें श्राप मुक्त करने वाला इंसान मिला भी तो यह मूर्ख मिला, मुझे छोटी कर दिया। छोटी हंसनी अपने शरीर को देखते हुए गुस्से से बोली।
अब बताओ मेरी क्या मदद करोगी? सोलंकी के पूछने पर छोटी हंसनी गुस्से से गर्दन झुकाकर बैठ गई। बड़ी हंसनी बोली, यहां से उत्तर दिशा की ओर बढ़ते चले जाओ, रास्ते में बहुत आवाजें आएंगी, आवाज मत देना, कोई रोके तो रुकना भी नहीं और आगे बढ़ते चले जाना। तुम्हें काले संगमरमर का पहाड़ मिलेगा, एकदम चिकना, बहुत ऊंचा, उसी के ऊपर वह पेड़ है जिसकी तुम्हें तलाश है। सोलंकी यह सुनकर खुश हो गया। वह पूछना चाहता था कि तुम्हें कैसे पता कि मुझे किस चीज की तलाश है, लेकिन छोटी हंसिनी का रुख देखकर उसने नहीं पूछा और दोनों आगे बढ़ने लगे। तभी छोटी हंसिनी ने उन्हें रोकते हुए कहा, हम दोनों के एक एक पंख तोड़कर रख लो, तुम्हें काम आएंगे, और हाँ, अंदर से तोड़ना, ऊपर का पंख लेकर बदसूरत ना बना देना, छोटा बड़ा तो कर ही चुके हो। बोलकर छोटी हंसनी मुंह फाड़ कर हंसने लगी। सोलंकी ने दोनों का एक एक पंख तोड़कर जेब में रख लिया और आगे बढ़ गया। सबसे पहले एक जानवर ने, जिसका जिस्म घोड़े का और चेहरा इंसान का था, उसने पहुंचाने की पेशकश की। दोनों उसे नजरअंदाज करके आगे बढ़ गए। फिर कई चीजें मिली और बहुत आवाजों ने उन्हें रोकने की कोशिश की, पर वे अनदेखी अनसुनी करते हुए आगे बढ़ते गए और पहाड़ के पास पहुंचकर भौचक्के रह गए। जैसा हंसिनी ने बताया था वैसा ही सपाट चिकना पहाड़ था। दो दिनों तक चक्कर लगाते रहे, इसे भी चढ़ने की जगह नहीं मिली। अब इतनी ऊंचाई पर कैसे जाया जाए? तभी सोलंकी को पंख की याद आई। सोलंकी ने पंख जैसे ही जेब से निकाला, उसका आकार बड़ा होने लगा। इतना बड़ा और भारी हो गया कि हाथ से छूटकर जमीन पर गिर गया। दोनों डरते डरते उस पर बैठ गए और पंख उन्हें लेकर उड़ चला और पहाड़ की चोटी पर पहुंचा, जहां विचित्र चित्रकारी बनाई हुई थी। पेड़ की जड़ें फैली हुई थी। पंख उसी पर रुक गया, फिर सिकुड़ने लगा। दोनों जल्दी से उतरे। उनके उतरते ही पंख पहले की तरह छोटा होकर हवा में उड़ गया। सोलंकी ने चारों तरफ नजर दौड़ाकर देखा। एक ही पेड़ था जिसकी शाखाएं फैली हुई थी और उसमें रंग बिरंगे फूल थे, पर सफेद फूल कहीं नजर नहीं आ रहा था। सोलंकी सफेद फूल ढूंढने के लिए पेड़ पर चढ़ने लगा। पेड़ की शाखाएं नीची नीची सी थी, जिससे सोलंकी आसानी से पेड़ पर चढ़ता गया।
उसे सबसे ऊपर की डाली पर एक बड़ा सा सफेद फूल नजर आया। सोलंकी उधर ही बढ़ गया। उसने फूल को तोड़ने के लिए हाथ बढ़ाया ही था कि एक बड़ा सा सांप फुफकारते हुए उसकी तरफ लपका। सोलंकी भागता हुआ नीचे आया। सांप भी उसके पीछे पीछे आने लगा। नीचे जड़ पर उतरकर सोलंकी ने दूसरा पंख निकाला। पंख उसी तरह बढ़ने लगा। अल्टीना के पूछने पर उसने कोई जवाब ना दिया और पंख पर बैठने के लिए कहा। पंख जैसे ही उड़कर हवा में पहुंचा, सांप ने उनकी तरफ छलांग लगाई, पर पंख ऊपर उठ गया और सांप टेढ़ी मेढ़ी जगहों पर गिरकर जोर जोर से फुफकारने लगा। पंख ने दोनों को नीचे उतारा और उसी तरह हवा में उड़ गया। दोनों निराश होकर वहीं पर बैठ गए। अल्टीना बोली, मुझे गुफा से निकालने वाली नागिन यहां पर काम आ जाती, पर उसने कहा था मुझे गुफा के द्वार पर आकर दिल से पुकारना, तभी आ सकेगी। अब वहां लौट कर जाना मुश्किल है, फिर भी पुकार कर देखती हूं। उसने कई बार दिल ही दिल में पुकारा और कई बार आवाज भी दी, पर नागिन नहीं आई। अल्टीना और सोलंकी की कुछ समझ में नहीं आ रहा था। अल्टीना थकी होने के कारण सो गई। सोलंकी भी थकान के कारण झपकी लेने लगा। अचानक सोलंकी की चीख से अल्टीना की नींद खुली। उसके पैरों के पास बड़ी सी नागिन थी। माथे के लाल निशान से अल्टीना ने उसे पहचान लिया और सोलंकी से बोली, डरो मत, यह गुफा वाली नागिन है। नागिन ने फिर सिर हिलाकर सहमति दी। अल्टीना ने नागिन से पूछा, तुमने मेरी आवाज सुनी थी, कैसे आ गई? नागिन बोली, तुमने जोर से पुकारा तो कंपन हुई। मेरे पास कान नहीं होते, मैं कंपन को महसूस करती हूँ। गुफा के द्वार पर आने के लिए इसलिए कहा था कि वहां पर दिल में भी याद करती तो मैं महसूस कर लेती। अब बताओ क्या बात है। वह उनकी परेशानी जल्दी हल करना चाहती थी। सोलंकी ने सारी बात बताई। नागिन ध्यान से सुनती रही, फिर सरसराती हुई चिकने पहाड़ पर चढ़ गई। बहुत देर हो गई तो अल्टीना और सोलंकी की उम्मीद की लौ बुझने लगी। तब वह ऊपर वाले सांप के साथ वैसे ही है सरसराती ही नीचे उतर आई।
उसने बताया कि यही मेरा खोया हुआ नाग है। अल्टीना, तुम मेरे लिए बहुत शुभ हो। मैं उसी दिन समझ गई थी कि हमारा मिलन तुम्हारी वजह से होगा, जब तुम मुझे गुफा में मिली थी। इसलिए मैंने तुम्हें यह शक्ति दी थी कि तुम किसी की भी बोली समझ सकती हो। तुम जिससे बात करोगी वह भी तुम्हारी बोली समझ जाएगा, और जो तुम्हारे नज़दीक रहेगा उसमें भी यह गुण आ जाएगा। आज मैं बहुत खुश हूँ। हम इच्छाधारी नाग नागिन बनने के अंतिम पड़ाव पर आ गए हैं। अब हमारी कहानी को इंसान और जानवर को एक साथ सुनना होगा, और यहाँ पर तुम दोनों हो हमारे अंतिम पड़ाव के साझेदार बनकर हमारी तपस्या पूरी कर दो। मित्रों, कहानी कैसी लग रही है कमेंट में ज़रूर बताइएगा, और अगला भाग वह भी सुनना है तो कमेंट में ज़रूर लिखिएगा।
दोस्तों, आपको यह कथा कैसी लगी अपने विचार और सुझाव कमेंट में जरूर दें। हमारी कथाओं को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें, हमारी कथाओं को शेयर जरूर करें जिससे लोगों को अच्छा ज्ञान प्राप्त हो। जय श्री राम भक्तों।